तो अगर तुम लोग भी INSTAGRAM पर फोटोज अपलोड करते हो तो ये प्रॉब्लम तुमने जरूर फेस की होगी। जब कभी भी तुम अपनी फोटो अपलोड करते हो तो ऊपर से या तो सर कट जाता है या फिर नीचे से पैर कट जाता है। और तुम लोग खुद जानते हो कि ऐसी फोटोज INSTAGRAM कभी भी एक्सप्लोर पेज पे नहीं भेजता, ना ही सजेशन पे, और वो वायरल तो बिल्कुल भी नहीं होती है। और मैंने काफी सारे लोगों को देखा है जो कि अपनी फोटोज के अंदर इस तरीके की व्हाइट पट्टी लगाकर यूज करते हैं, पट्टी लगाकर पोस्ट करते हैं, जो कि बहुत ही बेकार लगता है। तुम लोगों को ऐसी पट्टी लगा के बिल्कुल भी अपलोड नहीं करना है। और सच बताऊं तो ये मिस्टेक्स मैं भी पहले बहुत ज्यादा करता था, लेकिन अभी जो तुम देख सकते हो कि मेरे हर फोटो के अंदर प्रॉपर एक फ्रेम होता है, प्रॉपर फ्रेम के अंदर फोटो क्लिक होती है और एडिट होती है अच्छे तरीके से। जैसे उसको तुम प्रॉपर साइज के अंदर अपलोड करोगे, प्रॉपर फ्रेम में अपलोड करोगे, तो INSTAGRAM उसको रेकमेंड भी करेगा दूसरों को, एक्सप्लोर पेज में भेजेगा, सब जगह पे भेजेगा और तुम्हारी पोस्ट वहां पे वायरल भी होगी। आज मैं तुम्हारे को दो ऐसे तरीके बताने वाला हूँ जिससे तुम अपनी फोटो को फुल साइज में अपलोड कर सकते हो, या फिर तुम्हारे पास पुरानी कोई फोटोज है जिसमें तुम्हारा फ्रेम बहुत ही बड़ा ले रखा है जो कि परफेक्ट अपलोड नहीं हो रहा है, उसको भी तुम सही करके INSTAGRAM पे पोस्ट कर सकते हो इन दोनों तरीके से। तो सबसे पहले तुम लोगों को खुद ये ध्यान रखना है, जब भी तुम अपना फोटो शूट करवा रहे हो, जब भी अपनी फोटो क्लिक करवा रहे हो, तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा बैकग्राउंड ले लो, ठीक है। थोड़ा दूर से फोटो क्लिक करो, थोड़ा बड़ा फ्रेम ले लोगे तो चलेगा, उसको तुम बाद में क्रॉप करके INSTAGRAM पे पोस्ट करोगे तो दिक्कत नहीं आएगी। क्योंकि INSTAGRAM पर फोटो अपलोड करने का जो रेशो होता है वो है 4:5 का। उस रेशो में तुम्हारे को अपनी फोटो अपलोड करनी है। और अगर तुम्हारी फोटो गलती से बड़े फ्रेम में क्लिक हो भी जाती है तो तुम उसको कैसे सही कर सकते हो। तो तरीका नंबर 1 जो कि तुम लोगों को पता होगा, तो आजकल है जैसे AI का जमाना, तो ये काम भी हम AI से करवाएंगे। तुम लोगों को कोई भी ब्राउजर ओपन करना है, उसमें तुम्हारे को सर्च करना है अनक्रॉप। अनक्रॉप जैसे सर्च करोगे तो फर्स्ट वाली साइड पे तुम ओपन कर लेनी है। यहाँ से अपनी फोटो को सिलेक्ट कर लेना है, जिस फोटो का तुम्हारे को फ्रेम बढ़ाना है उसको क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से आ जाएगा। स्लाइड में तुम्हारे को स्लाइडर नजर आ रहा है, इसको तुमको खींच के इतना रख देना जितना तुम्हारे को बड़ा फ्रेम चाहिए अपनी फोटो का, उतना रख के सीधा तुम्हारे को नीचे से जनरेट कर देना। और यहाँ पे तुम्हारे को कुछ ही सेकंड्स के अंदर थोड़ा सा लोड होगा, थोड़ी देर तुम्हारे को वेट करना है। और वैसे तुम्हारे को यहाँ पे ये 3-4 ऑप्शन दे देगा, जिसमें तुम कोई भी तुम्हारे को पसंद आ रहा है उसको तुम सिंपली ऊपर से डाउनलोड कर सकते हो। और भाई ये वेबसाइट तुम्हारे को बहुत ही तगड़े रिजल्ट निकाल के देगी, जो कि मैं पर्सनली खुद यूज करता हूँ। तो जैसा कि मैंने अपनी फोटो अपलोड करी तो यहाँ पर देखो कितने खतरनाक रिजल्ट दे रहा है, और ऐसा लग रहा है कि ये बैकग्राउंड बिल्कुल भी फेक नहीं है, बिल्कुल रियल बैकग्राउंड है। जैसे कि इस फोटो को यहीं पर क्लिक किया गया है। तो तुम लोगों को जो भी पसंद आ रहा है, तो अगर तुम्हारे को कुछ और चाहिए तो तुम और जनरेट करवा सकते हो उससे, लेकिन तुम्हारे को स्टार्टिंग में ही काफी अच्छी रिजल्ट निकाल के दे देगा। तीनों में से जो भी पसंद आ रहा है उस पर क्लिक करो और ऊपर से उसको डाउनलोड करके अपनी INSTAGRAM पर पोस्ट कर दो। और इस वेबसाइट में और भी बहुत सारे टूल्स हैं जिनको तुम यूज कर सकते हो, तो उन पे कभी और बात करेंगे, लेकिन अभी बात कर लेते हैं पॉइंट नंबर 2 जो कि एप्लीकेशन है, और वो है स्नैपसीड एप्लीकेशन। तो स्नैपसीड से तुम अपनी फोटो को कैसे बड़े फ्रेम में कन्वर्ट कर सकते हो, चलो बताता हूँ। तो तुम लोगों को स्नैपसीड एप्लीकेशन ओपन कर लेना है, प्लस वाला आइकन पे क्लिक करके अपनी फोटो को यहाँ पे अपलोड कर देना है। नीचे का ऑप्शन आएगा टूल्स, इस पे क्लिक करना है। कोने पे तुम लोगों को एक ऑप्शन दिखेगा जिसका नाम है एक्सपेंड, इस पे क्लिक करना है। तो अब तुम लोगों को क्या करना है, इसके जो एरो दिख रहे हैं उसमें से कोई भी एक एरो पकड़कर कोने में से कोने वाला एरो उसको तुम्हारे को थोड़ा थोड़ा खींचना है, थोड़ा थोड़ा खींचना, जिससे क्या होता है ये उसी एरिया का जो एक कॉपी जनरेट कर देता है एज it is वहाँ पे। लेकिन अगर तुम ज़्यादा करोगे ना तो ये तुम्हारे को थोड़ा फेक बना के दे देगा, तो वैसा नहीं करना, तुम्हारे को धीरे धीरे करना है। तो इस तरीके से तुम लोगों को अपना फ्रेम को जो है बढ़ा लेना है। एक्सपेंड करते करते तुम्हारा फोटो का फ्रेम जो काफी ज्यादा बड़ा हो जाएगा, जो कि तुम्हारे इंस्टाग्राम पे पोस्ट करने के लिए बिल्कुल रेडी है। और इतना करने के बाद तुम लोगों को सिंपली अपनी फोटो को यहाँ से सेव कर लेना है। अब मेरे पास दो फोटो यहाँ पर आ चुकी है, एक जो हमने वेबसाइट से जनरेट करवाई थी और एक जो हमने एप्लीकेशन से जनरेट करी। तो दोनों फोटो को मैं तुम्हारे को अपलोड करके दिखाता हूँ कि इंस्टाग्राम पर फुल साइज पे अपलोड होती है या नहीं होती है। तो इंस्टाग्राम पर पोस्ट करने के लिए तो सबसे पहले इंस्टाग्राम ओपन करके प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके अपनी फोटो को यहाँ से ले लेना है। तुम लोगों को यहाँ कोने पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा एरो करके, या तो तुम उसको उंगली से पिंच कर सकते हो या फिर तुम लोगों को उस एरो पे क्लिक कर देना, तो ऑटोमेटिक वो उसको अंदर की तरफ खींच लेगा, जिससे भी वो काफी अच्छे तरीके से फुल साइज में अपलोड हो जाता है। तो इसलिए जब भी तुम अपनी फोटो अपलोड करो तो इसको जरूर चेक कर लेना कि तुमने उसको एरो को यहाँ से पिंच किया है या फिर नहीं किया है। अगर इसके पिंच करने के बाद में भी अगर तुम्हारे फोटो के सर पैर ऊपर से कट रहा है या फिर कोई एरिया कट रहा है, तुम्हारा बैकग्राउंड या कुछ भी कट रहा है, तो फिर तुम अपनी वेबसाइट का यूज करके उसको एक्सपेंड करके यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। तो अभी मैं मेरी फोटो यहाँ पे ले लेता हूँ। जैसे तुम देख सकते हो यहाँ पे मेरा फोटो पूरी तरीके से अपलोड हो रहा है। गाइस I make sure तुम लोगों को कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। ये दोनों वेबसाइट का यूज करके तुम अपनी फोटो को फुल साइज में अपलोड कर सकते हो। तो भाई फोटोज तो हमने फुल साइज में अपलोड कर दी, लेकिन हमारे को फोटोज को वायरल कैसे करना है तो तुम लोगों को ये जानना है तो तुम ये वाला वीडियो जाके देख सकते हो। इस वीडियो के अंदर मैंने कंप्लीट बताया है कि अपनी फोटोज को कैसे तुम वायरल कर सकते हो। तो जल्दी जाओ इस वीडियो को चेक करो।